नमस्कार दोस्तों, प्राचीन इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन मैं लेकर के आया हूँ। आइए देखते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न इसमें रहेंगे, अगर जो आप इनको देख लेंगे तो आपको अच्छे से अपना आकलन भी हो जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। आगामी सभी परीक्षाओं के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आइए देखते हैं प्राचीन इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर एक से शुरुआत करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक है, हाथी दांत का पैमाना हड़प्पीय संदर्भ में मिला है, तो मतलब कहाँ से मिला है तो उसकी बात करेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लोथल सही हो जाएगा। पहले का बी ऑप्शन सही। देखिए मैंने पहले सारे क्वेश्चन को हाईलाइट कर दिया था इनके उत्तर को, लेकिन कमेंट आया कि हाईलाइट पहले से ना किया जाए क्योंकि पहले से उत्तर पता चल जाता है तो फिर अपना आकलन नहीं हो पाता है। इसलिए आप लोग प्रश्न देखिए और उसी के हिसाब से आप उनका उत्तर भी अपने हिसाब से दीजिए और फिर अंत में बताइएगा कि आपको कितने प्रश्नों का उत्तर पता था। क्वेश्चन नंबर एक का जो है वो बी सही है। क्वेश्चन नंबर दो की बात करेंगे, कौन सा हड़प्पाई नगर तीन भागों में विभक्त था? तो क्वेश्चन नंबर दो में देखेंगे कौन सा हड़प्पाई नगर तीन भागों में विभक्त था, तो वो कौन सा था, वो अगर जब बात करेंगे तो वो धौलावीरा था। क्वेश्चन नंबर दो का जो है वो सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से किस एक वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? तो ये आप याद रखिएगा। तो मोक्ष की चर्चा किस में मिलती है? तो मोक्ष की चर्चा जो है वो उपनिषदों में मिलती है। किसमें? उपनिषदों में। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ आएंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, नचिकेता आख्यान का उल्लेख किस में मिलता है? तो नचिकेता आख्यान का जो है तो किसमें मिलेगा, वो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, कठोपनिषद में। सी ऑप्शन इसका सही है। क्वेश्चन नंबर चार का सी सही है। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखेंगे ऋग्वेद की मूल लिपि क्या थी? तो क्वेश्चन नंबर पाँच है तो इसका आप लोग उत्तर दीजिए। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो होगा वो डी ऑप्शन जो होगा वो सही हो जाएगा, ब्राह्मी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छः की तरफ आएंगे। क्वेश्चन नंबर छः जो है, सत्यकाम जाबाल की कथा, सत्यकाम जाबाल की कथा जो अनब्याही माँ होने के लांछन को चुनौती देती है, उल्लिखित है। तो आपको इसका उत्तर देना है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा छांदोग्य उपनिषद में। क्वेश्चन नंबर छः का जो है वो सी ऑप्शन सही है, छांदोग्य। क्वेश्चन नंबर सात की तरफ हम आएंगे। क्वेश्चन नंबर सात को हम देखेंगे तो नेक्स्ट जब हम क्वेश्चन की तरफ आएंगे, सात में क्वेश्चन क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है? तो क्वेश्चन नंबर सात का जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा वाजसनेयी। तो कौन सा हो जाएगा, वाजसनेयी। इसका आंसर जो होगा वो सही हो जाएगा, याद रखिएगा। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है, आप सबको याद रखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ हम आएंगे। तो क्वेश्चन नंबर आठ है, श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा किसने स्थापित करवाई थी? तो इसका जो आंसर होगा वो सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ का जो है वो ए सही हो जाएगा, चामुंडराय ने। ए वाला ऑप्शन इसका सही है। क्वेश्चन नंबर हम नेक्स्ट हम आएंगे क्वेश्चन नंबर नौ की तरफ। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैनियों दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर जो नौ है उसका कौशाम्बी आंसर सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर दस की तरफ आएंगे। क्वेश्चन नंबर दस है, गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? तो क्वेश्चन नंबर दस का है, आप बताइए इसका जो क्वेश्चन नंबर दस है इसका आंसर जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन, कोलीय वंश, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ आएंगे। हीनयान अवस्था में विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्यगृह स्थित है, तो कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर जो होगा वो कौन सा सही हो जाएगा? आप लोग तुरंत कमेंट दिया कीजिए कि कौन सा सही है। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो है वो सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कार्ले। क्वेश्चन नंबर बारह की तरफ आएंगे। गोदावरी नदी के तट पर स्थित महाजनपद था, तो कौन सा महाजनपद गोदावरी नदी के तट पर था? तो गोदावरी नदी के तट पर हम देखेंगे तो कौन सा था? तो अस्मक जो था वो गोदावरी नदी के तट पर था, याद रखिएगा। इनकी राजधानियाँ वगैरह भी आप लोग देख लीजिएगा, सोलह महाजनपद में बताई गई, आप लोग वीडियो देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह की तरफ आएंगे। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। महाजनपद मतलब इसमें पूछा जा रहा है कौन सा जो महाजनपद स्थित था, इस मत्स्य जो था वो कहाँ स्थित था? तो मत्स्य महाजनपद कहाँ स्थित था प्रश्न है, तो आपको बताना है। तो मत्स्य कहाँ था? ये राजस्थान में था। क्वेश्चन नंबर तेरह का जो है बी ऑप्शन सही हो जाएगा, राजस्थान। क्वेश्चन नंबर चौदह की तरफ आएंगे। मालवा क्षेत्र में मगध की सत्ता का विस्तार निम्न में से किसके शासन काल में हुआ था? तो याद रखिएगा इसका क्वेश्चन नंबर चौदह का जो है वो आंसर जो है वो डी ऑप्शन सही होगा, सही सुना। और मैं बता दूं आपको कि अभी इस वीडियो के बाद में नेक्स्ट डे जो है वो एशियंट की, एशियंट के बाद मेडुअल की, फिर उसके बाद में Modern History, तीनों की वीडियो बैक टू बैक आएंगी, याद रखिएगा, आप लोग इसको कर लीजिएगा। इसके बाद जो होगा वो इन्वायरमेंट की, इन्वायरमेंट के बाद में पॉलिटी की, उसके बाद में यूपी स्पेशल की, उसके बाद में इकोनॉमिक्स की, और इसी तरीके इसी क्रम में एग्रीकल्चर की सारी वीडियो इसी क्रम में आएंगे। एक होगी जनसंख्या की, सारी वीडियो इसी क्रम में आगे आने वाली हैं। तो आप लोग इस श्रृंखला को जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट श्रृंखला है और आने वाले समय में इससे आपको प्रश्न जरूर मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की तरफ आएंगे। मौर्य काल में टैक्स छुपाने के लिए क्या दंड दिया जाता था? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जो आंसर होगा तो इसका क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन था, कारावास। टैक्स छुपाओगे तो कारावास होगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ आएंगे। मौर्य मंत्री परिषद में निम्न में कौन राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित था? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का जो होगा वो ए सही हो जाएगा, समाहर्ता। कौन सी? ए, समाहर्ता। क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ आएंगे। सिमुक किस वंश का संस्थापक था? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ आएंगे तो देखेंगे सिमुक किसका था, तो सिमुक जो था वो सातवाहन, आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह का डी ऑप्शन सही है, सातवाहन। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की तरफ आएंगे। निम्नलिखित राजाओं में से किसने जैन धर्म के प्रति झुकाव था, मतलब किसका जैन धर्म के प्रति अधिक झुकाव था? तो क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का जो है वो ए सही हो जाएगा, खारवेल, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, खारवेल है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ आएंगे। निम्नलिखित शासकों में से किसने चार अश्वमेध यज्ञों करवाया था? तो कौन सा था? वो प्रवरसेन फर्स्ट था, प्रवरसेन फर्स्ट था, याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे निम्नलिखित में से किस दर्शन का मत है कि वेद शाश्वत सत्य हैं? तो इसका उत्तर भी आप लोग दीजिए। ये क्वेश्चन मैं आपको एक तरीके से बता रहा हूँ, इसको आप बताना है कि आपको कौन सा इसका आंसर जो होगा वो सही होगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, काफ़ी इंपॉर्टेंट सीरीज है जिसमें हम इसके बाद का जो वीडियो होगा वो होगा मेडुअल history का। मेडुअल के बाद आएंगे Modern History पे, और Modern History के बाद में जो होगा वो हम आएंगे, अभी मैंने आपको बताया इन्वायरमेंट की वीडियो आएगी, इन्वायरमेंट के बाद में आएगी, इन्वायरमेंट के बाद में पॉलिटी की होगी, पॉलिटी के बाद यूपी स्पेशल की आ जाएगी, उसके बाद में और भी इसी तरीके से सारी वीडियो जो हैं वो आएंगी। आपको बताना रहेगा कि कौन सा टेस्ट सीरीज आपको, और आप बाकी आप अपने स्तर पे बताइए कि अभी आपकी डिमांड क्या है इस सीरीज को लेकर के, आप इसमें क्या चाह रहे हैं, तो आप लोग बताइएगा। देखिए आने वाले समय में एक तो जो मैं आपको बता दूं आगे क्या क्या होने वाला है। देखिए एक तो करंट अफेयर की सीरीज आएगी, हम मतलब कि वीकली करंट अफेयर आएगा साप्ताहिक, और करंट अफेयर के जो साप्ताहिक आएगा उसके साथ साथ में मैं आपको बता दूं कि करंट अफेयर के करंट अफेयर के का टेस्ट भी होंगे, मतलब इसी तरीके से क्वेश्चन आंसर भी साप्ताहिक रूप से मैं लेके आऊँगा। इसके बाद मैं आपको बता दूं करंट अफेयर के साथ में और जो करंट अफेयर के जो जैसे मुद्दे होते हैं उनको भी लेके आऊँगा। बाकी जो ज्योग्राफी की जो सीरीज़ है इंडियन ज्योग्राफी की वो तो चल ही रही है, जैसे अभी मानसून पर है हम लोग, तो आने वाले समय में और भी सीरीज आगे कंटिन्यू की जाएगी, वो चलती रहेगी। बाकी आप लोग अपने स्तर पर बताइए कि इसमें क्या किया जा सकता है। तो आज के लिए इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो जो भी आएगा वो आएगा Modern History का और मेडिवल history का, दोनों वीडियो हैं वो आने वाले हैं, तो आप लोग उनको भी ज़रूर देखिएगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।